वेल्कम बैक टू जागो लहूर जनाब अब के हम डिसकॉशन करने वाले हैं लहूर हाई कोड बार के एलेक्शन के हवाले से 23 फर्वरी को एलेक्शन हुए सदर और नाइप सदर आज हमें जोइन करेंगे उसके साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर है महामध इस फाक जो के हाई को वोट की बीठी करते हैं और महामब मौजूद रहते हैं वाल्कम तुट शो मौहमध इस फाक बहुत शुक्रिया जिनाब उसके साथ साथ हमें जोइन किया है एडवकेट हफीज रह्मान ने जो के न्यूवी एलेक्टिट प्रेजिडेंट है और इसके साथ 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 एड़ सबसे पहले तो लाहूर नियूज और दुनिया मीडिया ग्रूप की जानिब से नो मौन्तहिब क्यादत को मुबारक बात हम पेश करते हैं तो लाहूर हैकुट बार के जो इंतहाबात हुए तो हर एलेक्शन में सخت मेहनत करनी पड़ती है उमीदवारों को डोर टोर जाना प कोसा ग्रूप के साजीद बशीड साब तो सबसे ज्यादा वोट हासिल किये 3871 हफीज रह्माद चोधरी साब से और फिर लहूर हाइकुट बार के सदर मुंतहिब होगे इनकी मैं एक बात आपको यह भी बता दूँ जिस दिन एलेक्शन से पहले हम प्रोग्राम करने के जए उस दिन भी मैंने ये बात कही थी कि हफीज रह्माद चोधरी साब श्रीफुल नफ्स शिक्सियत के मालिक हैं इनका अपना वोट बैंक बहुत ज्यादा है और उसके साथ साथ इनको एज यह भी हासिल है कि यह मेंबर पाकिस्तन बार कॉंसल और सबीग चेर्मेन एग्जेक जो उमीदवार था वो महनत अपनी कर रहा था लेकिन छेव उमीदवारों में से ये काफी डिफिकल था लेकिन जो किभीर रह्माद चोधरी साथ की बारे में ये कहा जायता है वो ये हैं कि ये नीचे से उपर आएज़ के और एजु और देती के तो इन्होंने काफी ज्यादा मिहनत की जिसके बाद नाइब सेदर के होड़े पर मुन्तहीब हुए और दो हजार तीन सो चार वोट हासिल किये कभीर रहमाद चोधरी साथ के इसके लावा सेक्टरी के निशित पर कुछी देर बाद हमें जोईन करेंगे फियाद रहमाद र लेकिन उनके ग्रूप ने इस मर्तबा लहूर हाईकोट बार में क्लीन स्विप किया पिछली मर्तबा को जो प्रेज़ेंट था वो भी आसमा जहांगीर ग्रूप से ही उसका तालुक था ठीक हो गया अच्छा जना नियूली एलेक्टेट प्रेजिडेंट है हम आपकी जाने करने पड़ते ही एक तो हमें जो होड़ेना जो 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 मत्रवाइड को भी आपके जाने हम गया की प्रृट को र उनके हमारा मता है कि ऑपर चीफसे कने मिटिंग करहें और िटिंग करने कि हमने तकर ऑ्मस्राइन को के वार्न को उसको फाइनल कर लिया हorf North दो दिन हुए हैं भी और हमने इसको कर लिए इसी तरह एक मिनी हॉस्पिटल का हमने सोचा हुआ था उसके लिए भी हमने अप्रूवर ले लिए है यह पुता हम की बिलकल बेऩ नहीं हो है और हमने यह डे बिशास का म्या हो早 öhane करे लिया है है तिसरा हमार यह एक हो हमारी जो लाइब्रेरेरी अइसी होनी है जी हमार आनि झाहिजिसे भान और क्वाम रावे लावेरी जो हमारी बेसिक आहरे पर के लिए मैंने जैसे का एक मीनी हॉस्पिटल चोटी सी डिस्पेंसरी थी लेकिन वह इस काबल नहीं थी कि उसे प्रापर कोई हो सेगे ट्रीटमेंट तो एक डबल वान डबल टू उसके लिए हमने जो जी प्रवेजलाई सबसे मीटिंग करके वह भी कर ली कि 24 गंटे जो है न वह मेरिट्स पे होनी चाहिए ना कि मक्सूस चेंबरों से जो है ना लोगों को पहले लिया जाता है और यह जैजिस के जो रेलिटिव हैं बतीजे हैं दमाद हैं बेटे हैं आप अगर लिस्ट निकाल के देखें तो मैक्सिमम जो है ना वो लोग आते हैं तो जो आम हैं आम परिशनल आदमी हैं उनको लेना चाहिए ताकि मेरिट पे लोग आएं आगे फैसले भी फिर उसी सहाब से होंगे अगर हम ऐसे लोगों को जो के अपने पसंदीदा हैं लेकिन उनमें एहलियत नहीं है और उनको लगा देते हैं उससे ना सिरफ हमारी जुडिश्री का मियार गोद नीचे चला जाता है लोगों के साथ बेनसाफी भी फिर होती है क्योंकि वो लागों समझते नहीं हैं और ऐसे फैसले करते हैं जो के बिलकुल इनके इनसाफ पर मबली नहीं होते हैं तो कम्पीटेंट होने चाहिए ऐसे लोगों होने चाहिए जो प्रेशर को जुद यहां जिन्लोगों को बहुत शौक है ज़घज बनने का मैं समझतो है ऐसे लोगों को भी उपारण नहीं करना चाहिए विजह है और मैं समझतो है मेरी वकालत अच्छी है तो मुझे बिलकुल जगड़ बनने का कोई शौक नहीं है ना मुझे बनना चाहिए अगर हुग के मेरी practice बहुत अच्छी और मुझे शौप के judge बेरा तो मेरा इराधा खो ठीक नहीं है , यू जाईडने बना चाहिए, तो मुझे अपने काम से काम रखना चाहिए , हाँ अगर मुझे offer होती है और मेरा इराधा फिर यह कि मैंने अब पैसे को नहीं देखना मैंने सिर्फ लोगों को इंसाफ देना एक अल्ला गिल मेरे पर जम्मेदारी और उसको मैंने बॉना है और अल्ला को जवाडे हैं कि Camb utilized इस तौह के नियत लेके जो ऐसको हैंाग किसी का हग छीन जाहता है तो मैं आपका केश परκछों है जुक्म्त तर के दिए हैं पर भार में किदमत के जजभे से आई हैं और الحमदलीला हमारे सदर Omaha वो हमारी पूरी कैबिनेट जो लेक्ट की गई है ये बहुत एक्टिव है हमने पहले दिन आते ही जब चार्ज लिया तो हमने मीटिंग स्टार्ट कर दी और उन मीटिंग सा पॉजिटिव रिजल्ट आ भी रहा है और इंशालला कमिंग डेज के अंदर हम इने पूरा मिल के का करेंगे क्योंकि हमारा एक टीम वर्क है हमने जहां भी काम करना एकठे अपनी मिशावरत से जाते हैं और वो मीटिंग करते हैं और इन्शालला जैसे के मेरे सदर साफ फर्मा रहे हैं कि हमने पूरी कोशिश से बार की खिदमत करनी है जज्जिस की तकर्री में जो हमारा काम हमने हमारी उपीनियन हम जरूर देंगे मेरिट्स पर लोग आने चाहिए और इस प्रोफेशन की इसी तरह खिदमत हो जब ना एहल लोग आएंगे तो प्रोफेशन की खिदमत नहीं कर सकेंगे दूसरा हमने आते ही मैं प्लस करता जाओं हमारे सदर साफ के साथ के हमने नहीं चीजें लेके आरहे हैं हमने कुछ नहीं जगा भी थोड़ी सी पीछे ताके जिम को और लाइदा से एक बेडमिंटन का कोड़ ताके वुकला के लिए एक हेल्दी अक्टिविटी भी आये तो हमारी कोशिच यह है कि जहां प्रोफेशन की खिदमत उस तरह से करें प् प्रोफेशन में बेतरी आये और इस तरह केसिज जो है वो जल्दी निपटाए जाएं तो उसके साथ साथ हमारे लॉयर्स की हेल्दी अक्टिविटी भी थोड़ी सी इंड्रूव हो जाए अचा अश्वाक अभी हम हाई कोट की बात करें वुकला के भी डेफिनिकली बहुत तो यकीनां मुखालिफ धड़े होते हैं मुखालफ़त भी होती है लेकिन जब एलेक्शन हो जाए तो फिर एक टीम बन जाए तो फिर वो जो सियासी मुखालफ़त है वो पीछे रह जाती है और फिर एक टीम के तोर पर चीज़े सामने आती है और पिर काम किया जाता है और के लिए काम करेंगे जो यंग वुकला हैं उनके लिए काम करेंगे ताके उनको जो लोग यूज करते हैं वो काम ना हो सके ठीक है तो मेरी बात भी हुई थी फिज़र महांचोजी साब से तुनों ने कहा था कि आने वाले जिनों में हमारे पस प्लैन मुझूद हैं और उसके तहर हम वुकला की फलाह बहबूत के लिए एकदामाद करेंगे इसके साथ साथ हास तोर पर जो सबसे एहम चीज मैंने देखिए जिस दिन एक बार जिये कही गई थी कि जो गैर ज़रूरी हड़ताले हैं वो लहोर हाई कोड़ बार नी करेगी तो ये एक बहुत बड़ा मैस इसके लिए आगे पता चला है जी आज हड़ताल है केस नहीं होगा तो उसका जो कराया जो आने जाने के खराजात हैं वो कौन पूरे करेगा तो उस हवाले से नई कैबिनट का ये एक अच्छा मैसिज था कि गयर ज़रूरी हड़ताले नहीं होंगी तो नेशनल कॉस होगी जिसमें जैसा के रिसेंटली पाकिस्तान भारत का जो इशू चल रहा था इसके ओपर हो गया इस तरह की चीज़ों के ओपर यकिना एक जहती शो जरूर की जाएगी लेकिन हड़ताले नहीं होंगी ये एक बात सामने आई थी और इसके साथ साथ बार की जो पार्किंग का मस पार्किंग है जो इस वकद वहां पे गाड़ियें पार्क हो रही है उसको हमने पार्किंग प्लाजा का नक्षा आरेडी अप्रूव है उसको फाइल को बंद करके रखा गया था हमने उसको दुबारा से निकलवाया है और चीफ जैसर साब से भी और जैसे मैंने काया के इन सब्सक्ति से उपर हम नहीं जा सकते हैं तो थीन फ्लोर सो नीचे बनेगे बैसमेंंट में और dau फ्लोर जो है उसको रहों एंज-बार्किंग और फर हे पर उसके वह हमने है को एक हजार के करीब गाड़ी वहां पर पार्क हो सकेगी ये फोरी तोर पे ये अगर पर मसला हम लोग बहां पर आ रहे हैं जो भी ऐसे चीज़ उनको प्राब्लम होती है उसके लिए क्या स्ट्राटेजी बनाई जाएगी आप उसके लिए हमने के कोई उताना खासा कोई बहुत बढ़ा वाक्या कोई हो जाता है हमारे तो वहां पर अर्दाल वह भी हम अलामती दोर पर करें चाहित के दैश्ट गर्दी और रहे तो उसे पर पाकिस्तान बार कॉंसल की तरफ से में मेसेज आया तो झालता है उतांसरा हम पर पर उसकों century guard हमें करना पड़ता मैं अबटा होगी, कि हर्टार नहीं होगी, हम कोई बहुत ज्यादा को बुकला के साथ ज्याती भी होई, तो हम कोई काली पटी मांद के अपना काम को जो ना कंटीनियू करेंगे, इतिजाज के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन काम को बंद नहीं किया जाएगा, और ये जो नीचे चोटे म बार के आते हैं, उनके साथ बहुत जल्द मैं एक मीटिंग कर रहा हूँ, कि कोई भी वाक्या हो, आपके वुकला को ये इंस्ट्रेक्शन होनी चाहिए, कि जाजज साब अगर कोई ज्याती भी करते हैं, तो वहाँ पे अदालत के अंदर आपने उनसे कोई जगड़ा नहीं करना, वह जाजज साब ने गलत किया तो उसकी आप कंप्लेंट करें हाई कोट में, और हम चीफ जजजस साब से मिलके उसकी जो भी अजाला होगा वो करवाएंगे, लेकिन अपने दोर पे कनून को हाथ नहीं लेना, कनून को हाथ में नहीं लेना, और वहां पे मौके पे कि इसी किसम की कोई लड़ाई या बदमस्की नहीं होने से, अच्छा वुखला और जजजस के दर्मयान भी कुछ चीज़ें ऑन और अफ चलती रहती हैं, उनके तालुकात की बेहतरी के लिए आपका, वही मैं बता रहा हुना कि अगर कोई जजज साब ने फैसला सही नहीं कि या कोई रूटीन से हर के कोई बात कर दी या कुछ जुम्ला ऐसा कर दिया जो वकील को काबले अतराज है, तो फौरी जवाब नहीं देना, बलकि उसकी कम्प्लेंट लिखके दें, चीफ चसिस को के मेरे साथ आपके जजज साब ने ये वाक्या पेश आया, मेरे साथ ये ज अक्राइशन ही ऊता तो फिर ये जाहर है कि हमें इसar का हग है, फिर हम इसाथ करेंगेगे कि अगर बुकला के साथ जिजज मिस्व необходимо करते हैं, कुछ ऐसा रवया Hearts ते हमारे मुकला की इशल्ट होता है, तो हम अपने मुकला की इसल्ट नहीं वर्दास्ट कर सकते हैं, लेकि सब हवातीन वुकला के हवाले से हवातीन वुकला की तदाद भी भड़ रही है उनके लिए बारूम चोटा सा बारूम है कोई स्पेशल जगा उनके लिए नहीं है उनकी उनको सहुलिया देने के लिए क्या आपके पास दमाद में देखे मैं आपको बता हूँ यह जो करना मर्दों के जिसे शाना बेशाना कहते हैं कि इस तरह से काम करना पड़ता है लेकिन बारूम के हवाले से जगा अभी कम है लेकिन अभी जितनी हमारे पास वुकला है उनके लिए सफिजेंट है अगर हमें कोई जगा हाई कोट में सिवर कोट जहां भी अवेलेबल हुई उसको एक्सेंट करेंगे इंचारलागे चेक होगा जाए तो आप तो मार्डरन कचैरी में रहे हैं आपने काफी वकालत भी उदर से शुरू की है तो कचैरियों की जो सूर्टे हाल है उसको बहतर बनाने के लिए क्या एक्दमाद करेंगे ताक लोगों को पता चले कि हम किस जगा पर आएं आपने देखा होगा वहां पर स्पाई के इंतजामात नहीं है तो इस तरह के वाक्यात को रोकने के लिए और इंफ्रास्ट्रक्टर की बेहतरी के लिए क्या एक्दमाद करेंगे वहां पर सबसे पहले तो यह है सेक्यूरिटी का थोड़ा सा इंतजाम जो हो बेतर होना चाहिए वहां पर ज्यादा यंग लॉयर्स की अपीरिंस होती है वो थोड़ा सा जिस तरह के हमारी सुसाइटी में आप देखें तो टेम्परमेंट थोड़ा हो रहा है उस हवाले से यह है कि जब दोस हमारे नौजवान बाई हमारे जब कोर्स में जाते हैं तो बी थोड़ा सा ख्याल करना होगा मेरा परसो भी उनसे एक मैंने रखा वादा प्रोगरम यही मैंने कहा कि आप वैल प्रिपेर होके कोर्स के अंदर जाएं जजजिस में अपना अपना केस प्लीट करें और वहां से आपको रिलीफ मिलेगा तो यह है कि वहां भी बेगरी आ आता है मार्डल उनकी चैरी के सीनियर मजिस्ट्रेट हैं राय साबित साहब बहुत जबरदस आदमियां बड़े जबरदस केसिस का रहे हैं लेकिन उनकी अदालत में मुल्जिम को पेश किया मुल्जिम वापिस गाड़ी में बैठ गयो फिर 15-20 लोग जो मुहालफीन थे उ भार्म मामला जो है यह सेक्रोटी के प्रावलम है वहाँ पर प्षिल करना जही है न यह तो गौर्मन का काम है कि कर्ना मुल्जम को तहफूस देना मुल्जमों को थे तो unser ढ fant है कि हमें सट्करोटी फौर्टी को फराम की जे जे है जजजिस को सक्रोटी के जाए कि जो मैंने वाकियात को ताकि उसको बचा जा सेके हो चाहिए अच्छा जिससे भी आपने सेक्यूरिटी के फचात और यह हाई कुड बार के भी एलेक्शन जब हुए तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ने डिफिनेटली बीबी किया सारी चीज़े आती हैं लेकिन कभी-कभी एलेक्शन के लेक्शन के लेक्शन की यह एक अच्छी बात है कि वहाँ पर जो जो लेक्शन होते हैं और उसमें जितने भी कैंडिडेट्स होते हैं उनकी मिशावरत से यह सिस्टम तैय किया गया था कि बायिमेट्रिक सिस्टम के तहद होंगे और तीन मिहने पहले ही वोटर्स को यह बत सकेंगे तो यही हुआ तकरीबान गालबान 16,226 वोटर्स थे जो गर जिस्टर्ड हुए और उनको वोट कास्ट करने का कहा गया था और फिर दूसरी जो बात जैसे कि अब शिफाफियत की बात कर रहे हैं तो सारे उदर पूरी टीम मुझूद होती है जो चेर्मन एलेक्शन में तो होता है लेकिं लहोर हाइकार बार में ऐसा कभी नहीं हुआ कर एक्षण के उपर की सवाल उठाओ क्यूंकि अस सिस्टम के तहए यह एक्षण होता है बायोमेटिक सिस्टम के तहए और जैसे ही वोटिंग हत्म होती है अगले दस मिनिट के बाद रजल्ट आ जाता है यानि वोटों की गिंती वाला जो मसला है रात रात तक बैठे रहे चेज़े घंटे वो वाला मामला नहीं है और ये जो शुरू किया था ये शवकत महमूद जोहान साब थे साबिक सदर लहुरा एकुट बार उन्होंने ये बायोमेटिक सिस्टम लेकर आये थे जिसके बाद उसको अभी तक वह कंटीनू करेंगे मुझे ब्रेक लेनी है ब्रेक के बाद हाजर होंगे आप देखते रहें जागो लहुरू